आज मैं आपके साथ एक ऐसी चटपटी रेसिपी शेयर करूंगी जो आपके खाने के स्वात को डबल कर देगी तो आज मैं बनाने वाली हूँ बहुती टेस्टी एकदम अमेजिंग सी हरी मिर्च और प्याज की सबजी जिसे आप लंच में या फिट डिनर में कभी भी खा सकते हैं साथ महीं चाहें तो आप इसे पूरी पराठा रोटी से खाएए सभी के साथ बहुत ही बड़ी अलगती है और आप इस चटपटी सी प्याज हरी मिर्च की सबजी को आठ से दस दिन के लिए फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं ये बिलकुल भी खराब नहीं होती है तो चलिए फटा-फटे बनाना शुरू करते हैं तो यहाँ पे करीबन मैंने ले ली है डेर सो ग्राम हरी मिर्च ये वही वाली हरी मिर्च है ये थोड़ी सी मोटी है और इन में तीखापन थोड़ा सा कम होता है तो सबसे पहले क्या करेंगे ने बढ़िया से दो-तीन बार धो लेंगे और धोने के बाद इनके जो आगे के डंठल होते हैं उन्हें हम कट कर लेंगे उसके बाद हम इने लंबाई में कट कर लेंगे चाहें तो आप इने लंबाई में दो-पीस में डिवाइड कर लें या फिर आप इनके छोटे-छोटे टुकडे भी कर सकते हैं या पर जैसी इच्छा आपकी हो वैसा आप यहाँ पर कर सकते हैं कई बार क्या होता है हम घर में अकेले होते हैं और सिर्फ हमें अपने लिए ही खाना बनाना होता है ऐसे में हमें बड़ा आलस आता है कि सबजी बगेरा क्या बनाएं तो अगर उस टाइम पे आपके पास हरी मिच और प्यास की ये सबजी रखी होगी न तो आपको सोचने की ज दग दिया है और उसके बाद मैंने ले लिया है एक यहां पे बड़े साइज का प्याज सबसे पहले इसे भी बढ़िया से चील लेंगे धोल लेंगे और इसे भी हम लंबाई में कर लेंगे, बट यहां पर अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो इसे पूरी तरह से स्किप भ लाजबाब बनती है तो फ्रेंड्स यहां पे आप सभी से एक बात कहना चाहती हूं कि अगर आपको मेरी रेसिपीज पसंद आती हैं मेरी वीडियो अच्छी लगती हैं आप उन्हें घर पे ट्राइ करते हैं और अगर आपको लगता है कि वो बढ़िया बनती है तो प्लीज म आज से दस मिनट में ये बनके तैयार हो जाती है तो यहां पे सबसे पहले गैस पे रखेंगे एक पैन या फिर कढ़ाई और उसमें हम डालेंगे दो से तीन चमच भर के कुकिंग ओल जैसे ओल बढ़िया से गर्म हो जाएगा हम इसमें डालेंगे आदा चमच भर के जीरा स तो थोड़ा सा क्रैकल कर लेंगे और उसके बाद हम डाल देंगे इसमें प्याज अब यहां पे न हाई फ्लेम पे प्याज को सिर्फ आपको एक सेकेंड के लिए भूनना है बहुत जादा यहां पे ब्राउन नहीं करना है और जैसे ही एक सेकेंड पूरा हो जाए यह थोड यहां पर सबसे जरूरी होता है तो यहां पर सौफ का पाउडर बिल्कुल भी किप नहीं करना है अब साथ में ढालेंगे आदा चमच भर के कलोंजी टेस्ट के कोर्डिंग नमक डाल देंगे और यहां पे डालेंगे आदा चमच बर के कश्मीरी लाल मिर्च क्योंकि इसमें तीखापन नहीं होता है इसमें कलर होता है जादा अच्छा कलर आता है इसलिए हमने से एड़ किया है अब यहां पे सारे ड्राइम मसाले को ना प्याज के साथ बढ़िया से भून लेंगे एक सेकंड के लिए और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्च अब हरी मिर्च डालने के बाद भी इसे बहुत अच्छे से मिक्स कीजिएगा तो यहां पे ना हमें दो से तीन चमच सौफ का पावडर डालना है एक चमच तो मैंने अभी स्टार्टिंग में डाल दिया था और एक से डेर चमच मैं डालूंगी बाद में जब यह हरी साले को अच्छे से मिक्स करेंगे और अब इसे हम ढखकां से ढखके मीडियम टू लो फ्लेम पे दो से तीन मट के लिए पहले को करेंगे तो दोस्तों कैसी लग रही है आपको आज की चटपटी हरी मिर्च और प्याज की सबजी मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है अपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज प्लीज वीडियो को एक लाइक चरूर कर दीजेगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं हरी मिर्च और प्याज की जो सबजी है अल्मोस्ट हमारी बन गई है धकन ताके बीच बीच में मैंने इसे ना दो तीन बार चला दिया था और मीडियोम टूर लोग गैस पे मैंने इसे 7-8 मिर्ट के लिए बढ़िया से गो कर लिया है अब लास्ट मेस में डालेंगे हम एक चम्मच भर के ड्राई मैंगो का पाउडर साथ महीं डालेंगे यहाँ पे में मसाले जो है वो भरपूर मातरा में पड़े हुए हैं खाने में बहुत ज़्यादा सूपर डूपर टेस्टी बनती है फ्रेंड्स साथ ही आप इसे बना के हफ़ते भर के लिए फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं ये ऐसी सबजी होती है जो जल्दी खराब नहीं होती है आप इ हम सभी के घर में भरपूर मातरा में रहती है क्योंकि जब भी सबजी लेके आते हैं तो हमेशा सबजी बाले भाईया हरी मिर्च देही देते हैं तो इस तरह काफी सारी मिर्च इखटी हो जाती है तो इस तरह आप एक बार हरी मिर्च और प्याज की सबजी बना के रख और हफ्ते वर्दा को उसे enjoy की जिए तो friends i hope आपको आज की हे रेसीपी पसंद आई होगी और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो struggling को लाइक करें वीडियो को शेर करें साथ में अगर आप इस चैनल पर नए है तो चैनलो को सबस्क्राइब करना बिल्कुल अगर आप YouTube पे मेरी वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप Facebook पे मेरी वीडियो देख रहे हैं तो मेरे पेज को फॉलो करें साथ में मुझे ये भी बताईएगा कि आप लोगों के घर पे जब हरी मेच बच जाती हैं तब आप उनका यूज किस किस तरह करते हैं या फिर इस तरह की सबजी आप किस तरह बनाते हैं मतलब उसमें और कौन-कौन से मसाले एड करते हैं मुझे भी थोड़ा सा आइडिया मिल जाएगा तो चली फ्रेंड्स मैं आपसे मिलती हूँ इसी तरह की एक और नई वीडियो में तब तक के लिए बाबाई and टेक केर